Hello friends and dear students, today we will discuss uh, structure and uses of propylene glycol. Propylene glycol जो है वो uh, अगर बात करें तो ये एक सिंथेटिक ऑर्गेनिक diol कंपाउंड है, एक सिंथेटिक कंपाउंड है, ये नेचुरली नहीं पाया जाता है, इसको हम सिंथेसिस करके बनाते हैं। और ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड तो है ही क्योंकि कार्बन है यहाँ पे, और एक diol कंपाउंड है। diol का मतलब है कि यहाँ पर दो हाइड्रोक्सी ग्रुप जो है वो प्रेजेंट है। इसके पहले हम लोगों ने आपके सिलेबस में था Glycerol, Glycerol जो था वो ट्राईऑल था, ठीक है, या पॉलीऑल भी हम बोल रहे थे क्योंकि वहाँ पे तीन OH ग्रुप थे। यहाँ पे कितने ग्रुप हैं? दो OH ग्रुप हैं। ये एक टेस्टलेस कंपाउंड है जिसमें जिसको ऑर्डरलेस भी आप बोल सकते हैं, इसमें कोई महक भी नहीं होती है और कलर भी नहीं होता, ठीक है। ऑयली लिक्विड जैसा होता है, ऑयली इसकी अपीयरेंस जो है वो ऑयल जैसी होती है, हाइग्रोस्कोपिक इन नेचर होता है, पानी को बहुत तेज़ी से क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है, इसीलिए हम लोग इसको ह्यूमेक्टेंट के तरीके से यूज़ कर सकते हैं। एसीटोन, वाटर और क्लोरोफॉर्म में मिसिबल होता है, तो बहुत ही सारी इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो हैं। और इसका आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर की बात करें तो it is a propane one two diol. अब इसी propane 1,2-diol से ही हम लोग इसके structure का इलिसिडेशन कर सकते हैं या structure के बारे में बता सकते हैं कि structure किस प्रकार से होगा। अगर मॉलिक्यूलर फॉर्मूला की बात करें तो it is C three H eight O two, नाम बता रहा है प्रोपेन, तो कार्बन कितने होंगे, तीन। और प्रोपेन अगर है तो प्रोपेन में ही जैसे C H three C sorry C H three C H two C H three ये होना चाहिए प्रोपेन। लेकिन हम आप देख रहे हो कि यहाँ पे पहले कार्बन से और दूसरे कार्बन से, दोनों कार्बन से एक एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करके OH ग्रुप को क्या कर दिया गया है, लगा दिया गया है। तो आप लिख सकते हैं कि प्रोपेन में फर्स्ट एंड सेकंड कार्बन पे अगर H को रिप्लेस कर दिया जाए हाइड्रोक्सी ग्रुप से तो जो structure प्राप्त होगा that is known as propylene glycol. और Propylene glycol जो है या propene 1,2-diol जो है उसको हम चाहें तो इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि ये पहला, दूसरा और तीसरा कार्बन है, और जो पहला कार्बन है उस पर OH ग्रुप लगा हुआ है, जो दूसरा कार्बन उस पर OH लगा है। आप चाहें तो सिंपल लाइन से लिख सकते हैं that is first carbon, second carbon and third carbon. यहाँ पे पहले और दूसरे कार्बन पे क्या है, OH ग्रुप है। अब जो ये कार्बन और ऑक्सीजन यहाँ पे उपलब्ध है एटम्स, वो सारे के सारे क्या है, sp3 hybridise हैं, जैसा कि होता है जनरली अगर सिंगल बॉन्ड्स बने हो तो S P, S P three hybridise है। ऑक्सीजन जो है इसके पास जो sp3 hybridise orbitals हैं उसमें से दो जो है वो फुली फिल्ड है, एक ने बॉन्ड बनाया है किसके साथ, एस के साथ, या एक ने ओवरलैप किया है एस ऑर्बिटल ऑफ हाइड्रोजन के साथ, और दूसरे ने क्या किया है sp3 orbitals of इस कार्बन के साथ। इसी तरीके से सेम दोनों जगहों पर बन रहा है, ठीक है। जो ऑक्सीजन एटम्स हैं वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव हैं, इसलिए वो थोड़ा सा स्मॉल एक नेगेटिव चार्ज अपने पास रखेंगे जिसको हम डेल्टा नेगेटिव चार्ज बोल सकते हैं। और उसी तरीके से हाइड्रोजन के पास क्या होगा, डेल्टा पॉजिटिव चार्ज या स्मॉल पॉजिटिव चार्ज होगा, क्योंकि वो ये मोर इलेक्ट्रॉन नेगेटिव है, ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा तो इसके ऊपर क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा। इससे फायदा होता है जहाँ भी अल्कोहल्स होते हैं वो हाइड्रोजन बॉन्ड्स जो है वो बना सकते हैं। तो अगर आप सिंपल एक लाइन में कहें इसके structure को तो it is a diol compound, यहाँ पर दो हाइड्रोक्सी ग्रुप है विथ प्रोपेन स्केलेटन, यानी कि प्रोपेन में दो ओल, ओल या दो ओ एच ग्रुप जो है वो प्रेजेंट है। जहाँ पे पहले और दूसरे कार्बन पे जो हाइड्रोजन है उसको सब्स्टिट्यूट किया है किसके साथ, हाइड्रोक्सी ग्रुप के साथ। This is the structure of propylene glycol. अब बात करते हैं इसके यूजेस की। जो कॉमन यूजेस हैं इसके, तो ये एक सॉल्वेंट के तरीके से यूज किया जा सकता है फॉर द आईवी इंजेक्शंस, जैसे कि इंट्रावेनस इंजेक्शंस बनाने हैं या इंट्रावेनस प्रिपरेशंस बनानी है उनके लिए, ओरल प्रिपरेशंस बनानी है तब भी, और टॉपिकल। टॉपिकल का मतलब होता है जो कि आप स्किन के ऊपर अप्लाई करते हैं सिंपल वहाँ पर, या आपकी स्किन में या माउथ के एरियाज़ में, जो माउथ कै सॉरी जो बॉडी कैविटीज़ हैं या जो स्किन है उस पूरे एरिया में जो चीज़ें प्रोवाइड की जाती हैं उसको हम बोलते हैं टॉपिकल प्रिपरेशंस। तो टॉपिकल, ओरल और इंट्रावेनस फार्मास्यूटिकल प्रिपरेशंस में एज ए सॉल्वेंट हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। ये पॉलीस्टर बनाने के काम आता है, यानी कि आप कह सकते हैं पॉलीमर के सिंथेसिस में भी हमारा ये जो पॉली Propylene glycol है वो यूज़ किया जा सकता है, क्योंकि ये और जो है एक बेस के तरीके से यूज़ करते हैं डी आइसिंग सोल्यूशंस के लिए। कई बार जो है कुछ जगहों पर हमको आइस को ब्रेक करना हो तो डी आइसिंग सोल्यूशंस का प्रयोग कर सकते हैं। तो जो पॉली Propylene glycol है वो इस तरीके से इसका प्रयोग किया जाता है। ये एंटी फ्रीजिंग के तरीके से भी यूज़ किया जा सकता है। जो प्रोडक्ट्स हैं जिनको हम लोग फ्रीज करने से बचाना चाहते हैं तो उसमें हम लोग एंटी फ्रीजिंग एजेंट के तरीके से इसको मिला सकते हैं for the pharmaceuticals products, for the chemical, some of the chemicals and some of the food products also. तो ये फूड एडिटिव तरीके से यूज़ किया जाता है। फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने इसको सेफ फूड एडिटिव के तरीके से क्या किया, अप्रूवल दे रखा है। और ये इसका जो मेन काम है वो ये है, एक ह्यूमेक्टेंट के तरीके से काम करता है। मतलब ह्यूमेक्टेंट का मतलब होता है कि ये मॉइस्चर के जो कंटेंट है उसको मेंटेन रखता है मेडिसिन्स के अंदर, कॉस्मेटिक्स के अंदर, फूड प्रोडक्ट्स के अंदर, केमिकल्स के अंदर, पेंट्स के अंदर, हर जगह पर, ठीक है। क्योंकि मॉइस्चर अगर गड़बड़ हो जाएगा तो उन जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी जो प्रॉपर्टी वो गड़बड़ हो जाएगी। तो उसको मेंटेन रखने के लिए जिन प्रेजेंट का प्रयोग करते हैं उनको हम कहते हैं ह्यूमेक्टेंट। और हमारा पॉली Propylene glycol जो है वो बहुत ही अच्छा ह्यूमेक्टेंट के तरीके से यूज़ किया जा सकता है। It is also use as a solvent for the food colours. जो आप फूड कलर्स यूज़ करते हैं जो कि खाने में कलर लाने के लिए यूज़ किया जाता है, फ्लेवर्स, खाने में फ्लेवर्स जो चीज़ें के लिए जाता है उसमें हम लोग एज अ सॉल्वेंट यूज़ कर सकते हैं और खाने में मिला सकते हैं। और पेंट्स और प्लास्टिक्स, प्लास्टिक के प्रिपरेशन में और पेंट्स के प्रिपरेशन में भी एज ए सॉल्वेंट हम लोग इसका प्रयोग कर सकते हैं। ये आर्टिफिशियल फॉग और स्मोक बनाने के काम भी आता है। जैसे कि फिल्मों में या थिएटर्स में आप कई जगहों पर देखते हैं कि फॉग और स्मोक का प्रयोग किया जाता है सीन को अच्छा करने के लिए, तो वहाँ पे हम लोग एज अ इसको आर्टिफिशियल फॉग या स्मोक इस चीज़ से बनाई जा सकती है। जब last but not the least, ये पीसीआर यानी कि पॉली पॉलीमरेज चेन रिएक्शन जो होती हैं, ये पॉलीमरेज चेन रिएक्शंस वो रिएक्शन होती हैं जहाँ पर आप एक से ज़्यादा डीएनए की सिंथेसिस वगैरह कर सकते हैं या टेस्टिंग वगैरह के लिए यूज़ किया जाता है। जैसे कि आजकल कोविड नाइन्टीन की टेस्टिंग में भी पीसीआर टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जा रहा है। तो पीसीआर टेक्नोलॉजी में जो मेल्टिंग पॉइंट्स हैं न्यूक्लिक एसिड्स का, उन न्यूक्लिक एसिड्स का जहाँ पर ग्वानिन साइटोसिन रिच सीक्वेंसेस अगर सिंथेसिस करने या उनको टारगेट आप कर रहे हैं तो उनके मेल्टिंग पॉइंट को कम करने के लिए भी हम लोग पॉली, पॉलीइन ग्लाइकॉल का प्रयोग करते हैं। यानी आप सिंपल कह सकते हैं कि पीसीआर टेक्नोलॉजी में भी एज ए सॉल्वेंट हम लोग पॉलीइन ग्लाइकॉल का प्रयोग करते हैं। तो this is the synthesis, sorry this is the structure and some general uses of polyene glycol. और इससे रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, मैं उसको आंसर करने की कोशिश करूंगा। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।